Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। देखिए, आज का जो हमारा विषय है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम होता है तो उसमें जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि हमें पढ़ना क्या है और कौन सी बुक से पढ़ना है। तो उसी टॉपिक पर जो है इस वीडियो में बात होगी, ठीक है। सिलेबस भी देखेंगे और कौन से टॉपिक्स जो है हमें कहाँ से पढ़ने हैं ये भी देखेंगे। आपको पता है यूपी पेट का एग्ज़ाम जो है होने वाला है, इसका नोटिफिकेशन जो है जारी हो चुका है, ठीक है। तो इसी विषय पर जो है बात होगी कि यूपी पेट के लिए कौन सी बुक्स हमें पढ़नी चाहिए जिससे आप जो है अच्छे अंक ला पाएँ। देखिए, आपको पता है यूपी पेट के एग्ज़ाम में एक बटा चार क्या है, माइनस मार्किंग है। सबसे बड़ा जो है निगेटिव पॉइंट यही है कि इसमें माइनस मार्किंग है और अधिकतर एग्ज़ामों में माइनस मार्किंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। तो एक बटा चार माइनस मार्किंग है, तो सौ नंबर का पेपर है ये, तो सौ में जो है अच्छे अंक लाने हमें, तो कैसे लाएंगे, ठीक है। तो इसी पर बात होगी इस वीडियो में। चैनल पर पहली बार आए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे। कुछ भी अच्छा लगे वीडियो में तो भैया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए, क्या पढ़ें, कौन सी बुक से पढ़ें, ये पढ़े वो पढ़े, क्या पढ़ें, कन्फ्यूजन है भैया बहुत। नीली किताब पढ़नी है या नहीं पढ़नी है, अरिहंत से पढ़ना है या आदित्य पब्लिकेशन से पढ़ना है, ये कन्फ्यूजन जो है आपके ये अभी मैं दूर किए देता हूँ, ठीक है। क्योंकि यूपी पेट का जो एग्ज़ाम होता है लेवल जो है ठीक है, ज़्यादा हाई लेवल का नहीं होता है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, आप कुछ भी नहीं पढ़ते हैं मान लीजिए साल में, लेकिन कुछ बेस्ट किताबें होती हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। और ये जो एग्ज़ाम है अच्छा एग्ज़ाम है। आप जो है कौन सी बुक पढ़ने हैं, मतलब आपको कौन सी बुक्स पढ़नी है, और अभी आपको बताता हूँ कौन सी बुक्स किस विषय के लिए पढ़नी है, ठीक है। तो शुरू हो जाइए और ध्यान से देखिए वीडियो को। सिलेबस भी थोड़ा डिस्कस कर लेंगे साथ में, जिससे ये क्लियर हो जाएगा कि इस बुक में मिलेगा या नहीं मिलेगा। बाकी मैंने जो है बहुत सारी बुक्स देखी हैं, लेकिन कुछ ही बुक्स इसके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। जैसे बात करें इतिहास की, इतिहास जो है दस नंबर का आएगा, जिसमें एंशिएंट हिस्ट्री और मिडेवल हिस्ट्री जो है ये पाँच नंबर की पूछी जाएगी, और मॉडर्न हिस्ट्री यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन ये पाँच नंबर का आपका पूछा जाएगा। जैसे एंशिएंट में सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, मौर्य वंश, गुप्त वंश, हर्षवर्धन। उसके बाद मिडेवल में आ जाएंगे राजपूत काल, सल्तनत काल, मुगल काल, मराठा, ब्रिटिश राज्य का बुद्ध एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, ब्रिटिश राज्य का सामाजिक आर्थिक प्रभाव, ठीक है। इसके लिए एक पुस्तक बहुत ही बढ़िया है। उसके बाद स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष, स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका, क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय, विधायी संशोधन तथा ब्रिटिश इंडिया एक्ट 1935, भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज, सुभाष चंद्र बोस। तो ये जो टॉपिक्स हैं इनको कहाँ से पढ़ा जाए भैया? नीली बुक से पढ़ें, पीली बुक से पढ़ें या कौन सी बुक से पढ़ें? तो भैया आपके लिए हाजिर है, बताइए कौन सी बुक होगी। ये देखिए, ये जो बुक है आपकी नीली book, this is very important, guarantee देता हूँ, लिख के रख लीजिए, लिख के रख लीजिए, ठीक है, इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। दस में जो है आप दस नंबर सही करके आएंगे अगर ये बुक जो है एकदम अच्छे से तैयार कर लेते हैं। एक एक लाइन लिखी हुई है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण लाइनें हैं वो, आपको एक एक लाइन पढ़ना है। अगर आप पढ़ लेते हैं अच्छे से तो हिस्ट्री में आप पूरे अंक लेकर के आएंगे। भूगोल की बात करें तो इसके लिए भी आप नीली बुक पढ़ लें। देखिए क्या है भूगोल, भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल, नदियां, नदियों की घाटियां, भूजल संसाधन, पर्वत पहाड़ियां, हिमनद, मरुस्थल और शुष्क वन, वन खनिज संसाधन, विशेषकर भारत में, ठीक है, भारत वाला इसमें जो पोर्शन है वो पढ़ लीजिए। भारत एवं विश्व का राजनीतिक भूगोल, जलवायु तथा मौसम, टाइम जोन, जनसांख्यिकी परिवर्तन तथा प्रवास। तो भैया ये टॉपिक जो है आप इससे पढ़ लीजिए, एकदम जो है एकदम रट लीजिए, एग्जाम निकल जाएगा। उसके बाद आपका राज्य व्यवस्था और संविधान, ये भी पाँच नंबर का आता है, भूगोल भी आपकी पाँच नंबर की आती है, ठीक है। भारतीय संविधान जो है इसकी विशेषताएं हैं, राज्य की नीति तत्व हैं, मौलिक अधिकार हैं, संसदीय प्रणाली है, और भी जितने टॉपिक्स हैं, जिला निकाय, सॉरी जिला प्रशासन, स्थानीय निकाय, पंचायती राज संस्थाएं, ठीक है, ये आप आराम से पढ़ लें इसी से, किसी बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस भाई यही है, यही बुक, यही बुक आपको नीली बुक पढ़नी है और आप जो है अच्छे अंक लेकर के आएंगे। अर्थव्यवस्था नीली बुक अपनी, ये भी पाँच नंबर की पूछी जाएगी, आसान से क्वेश्चन आते हैं, जैसे योजना आयोग पे आ जाएगा, हरित क्रांति, दुग्ध क्रांति, ठीक है, ये जो क्रांतियां हैं सभी रट लीजिए आप लोग। आरटी एक्ट है, सॉरी आरटी एक्ट नहीं, जीएसटी है, जैसे श्रम सुधार है, ढांचागत सुधार है, ये सारी चीज़ें जो है अर्थव्यवस्था से पाँच नंबर के प्रश्न आते हैं और वो भी आसान आएंगे, ठीक है, तो आप लोग जो है इससे पढ़ सकते हैं। उसके बाद देखिए सबसे महत्वपूर्ण दस नंबर का है आपका करंट अफेयर। करंट अफेयर पढ़ने के लिए आपको पर डे जो है नहीं पढ़ना पड़ेगा चार चार घंटे। अगर चार घंटे यही पढ़ेंगे तो और सब्जेक्ट कब पढ़ेंगे भाई, दो तीन महीने का टाइम होता है और आपको जो है नंबर भी अच्छे लाने हैं। तो भैया देखिए एक साल का पूरा जो है घटना चक्र का करंट अफेयर पॉइंटर आता है, इसको ले लीजिए और पढ़ लीजिए, ठीक है, हो जाएगा आपका काम।
उसके बाद ये जो किताब है ना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण किताब है, आदित्य पब्लिकेशन की किताब है। संधि, विलोम, पर्यायवाची, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, लिंग, संस्कृत भिन्नात्मक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, सामान्य शुद्धियाँ, लेखक और रचनाएँ। बस भैया इस किताब को लीजिए और जो महत्वपूर्ण लगे वही पढ़ लीजिए, ठीक है, आपका काम हो जाएगा। पाँच नंबर हिंदी के आपके कंप्लीट हो जाएंगे। और भैया ये नीतू मैम की किताब है, केडी पब्लिकेशन। ये किताब जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाएं इसको पढ़ लें, आप जो है इंग्लिश में अच्छा करके आएंगे। जैसे अंग्रेजी ग्रामर है, अपठित गद्यांश पर आधारित प्रश्न है, ठीक है, जो पैराग्राफ होता है उसको आसानी से हल कर सकते हैं, और जो ग्रामर होता है उसमें थोड़ा सा दिक्कत होती है, लेकिन जो है आप लोग क्या करना है, इस किताब से पढ़ सकते हैं और आप जो है अच्छे से निकाल पाएंगे पेपर। उसके बाद जर्नल अवेयरनेस या जनरल नॉलेज, भारत के पड़ोसी देश, देशों की राजधानियां हैं, भारत के राज्य एवं केंद्र शासित राज्य हैं, ठीक है, ये सारे जितने टॉपिक्स लिखे हुए हैं भैया इससे टिक कर लीजिए, पढ़ लीजिए, गारंटी देता हूँ हो जाएगा आपका काम, ठीक है। आगे हमारा क्या है, देखिए इसमें जो है अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन एवं विश्लेषण, गद्यांश दो, ग्राफ की व्याख्या विश्लेषण, ठीक है, तालिका की व्याख्या विश्लेषण, ये सारी चीज़ें जो है प्रैक्टिस से आएंगी, ये आपको कहीं लिखी हुई नहीं मिलेंगी, लेकिन जो भी जिस प्रकार से आपके प्रश्न आते हैं गणित के, अंग्रेजी के, आप जो है इससे पढ़ सकते हैं और आप जो अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद बात करें मैथ की, तो मैथ जो है बहुत ही अच्छा टॉपिक होता है और पाँच नंबर का है, आप जो है आसानी से इसे कर सकते हैं, ठीक है। किसे कर सकते हैं, इसे जो है एकदम अच्छे से कर सकते हैं। भैया देखिए, प्रारंभिक अंक गणित, पूर्ण संख्या, भिन्न तथा दशमलव, प्रतिशतता, साधारण अंकगणितीय समीकरण, वर्ग एवं वर्गमूल, घातांक एवं घात, औसत। ये भैया जो है आप इससे पढ़ लें, जो भी आपके टॉपिक्स हैं, गारंटी देता हूँ पाँच में पाँच सही करके आएंगे, ठीक है। उसके बाद आपका सामान्य विज्ञान है, जिसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी है, ठीक है, पाँच नंबर का आएगा, आप जो है नीली बुक से पढ़ लीजिए, हो जाएगा आपका काम। उसके बाद आपका अंतिम जो है सब्जेक्ट है रीजनिंग। बाकी सारे सब्जेक्ट पर जो है बात हो चुकी है। वृहद एवं लघु, क्रम एवं रैंकिंग, संबंध समूह से भिन्न को अलग करना, कैलेंडर एवं घड़ी, कारण और प्रभाव, कोडिंग डिकोडिंग, निगमनात्मक तर्क, कथन विश्लेषण एवं निर्णय। इसको पढ़ने के लिए आप जो है अरिहंत की बुक पढ़ लें ये, ठीक है, और आपका काम जो है चल जाएगा। एक बटा चार जो है आपकी माइनस मार्किंग है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। बाकी जब आप कोर्स पढ़ लें, जब आप कोर्स जो है पढ़ लें यूपी पेट का, उसके बाद जो है आपको मॉक टेस्ट ज़रूर लगाने हैं, ठीक है। मॉक टेस्ट लगाएंगे तो आप जो है अच्छे से पेपर कर पाएंगे। तो ये हमारा छोटा सा वीडियो था, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, और क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ आपको मैंने बताई है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।